फ्रेंड्स, आज की वीडियो हमारी होने वाली है हिंदी की, और ये किस चीज़ में इम्पोर्टेंट है देख लीजिएगा, CTET, TET, वीडियो और जो अभी भर्ती हमारी आई है SSC GD की, ठीक है। SSC GD की जो वैकेंसी आई है, फॉर्म आज से फिल होने शुरू हो गए हैं। तो फ्रेंड्स, इसमें भी जो है हिंदी का बहुत बड़ा योगदान है। तो फ्रेंड्स, इसको अच्छे से तैयारी कर लीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि आपके सामने हम बहुत ही सिंपल तरीके से हिंदी को कवर करने वाले हैं। तो यहाँ पर पहला टॉपिक हमारा हो जाएगा वर्णमाला। तो क्योंकि दोस्तों हम यहाँ पर बेस से लेकर चलेंगे, बेस, बेस क्लियर है समझ लीजिएगा आपका एग्जाम क्लियर है, ठीक है। CTET, TET और जो भी प्रतियोगी परीक्षाएँ हैं उन सभी में जो है हिंदी आती है, ठीक है। तो हिंदी को जो है हमें अच्छी तरह से कवर करना है। पहली बात देख लीजिएगा वर्णमाला क्या होती है। तो पहले वर्ण में, वर्णमाला में क्या होता है, स्वर आते हैं, स्वर और व्यंजन। तो स्वर को हमें डेस-, डिस्क्राइब करना है, ठीक है। स्वर देख लीजिएगा कितने स्वर हैं। चलिए फ्रेंड्स सॉरी, यहाँ पर तो देखिएगा स्वर देख लीजिएगा, स्वर कितने हैं हमारे, ये तेरह स्वर हैं। तो दो जो हो जाते हैं अंग और अह, ये दो हो जाते हैं हमारे अयोग्यवाह, इनको हमें याद रखना है। क्वेश्चन आ जाता है ऐसे, चार ऑप्शन देगा, उसमें पूछेगा निम्न में से अयोग्यवाह कौन से हैं। तो आपको ध्यान रखना है अंग और अह जो हैं ये अयोग्यवाह हैं। और क्वेश्चन पूछेगा सिंपल तरीके से स्वर कितने होते हैं। अगर पूछे स्वर कितने होते हैं आपको बताना है ग्यारह स्वर होते हैं। अगर पूछेगा कि कुल स्वर कितने होते हैं तो कुल स्वर होते हैं तेरह। अगर दोस्तों उसने पूछ लिया कि उच्चारण की दृष्टि से स्वर कितने होते हैं तो उच्चारण की दृष्टि से स्वर दस होते हैं। हमेशा याद रखिएगा उच्चारण की दृष्टि से स्वर कितने होते हैं, दस होते हैं। आप पूछेंगे क्यों सर ऐसा क्यों, दो तो हमारे अयोग्य वहां निकल गए, ठीक है, तो कितने बचे हमारे, तेरह में से दो निकल गए तो कितने बचे, ग्यारह बचे ना। तो आप सोचेंगे सर ग्यारह होनी चाहिए, तो बिल्कुल नहीं दोस्त। यहाँ पर देखिएगा री, जो री है वो किस चीज़ से मिलकर बनी है, आधा रे प्लस ई से मिलकर बनी है। और जो रे है वो क्या है, हमारा व्यंजन है, रे व्यंजन है तो क्या हो जाएगा ये, ये काउंट नहीं होगा। तो इसलिए ये उच्चारण की दृष्टि से जो स्वर होते हैं वो होते हैं हमारे दस। हमेशा ध्यान रखिए दोस्तों। आगे चल लेते हैं दोस्तों, हम यहाँ पर देख लेते हैं व्यंजन। व्यंजन देख लेते हैं कितने होते हैं और कैसे हमें इनको याद करना है। देखिए इनको याद करने की ट्रिक बता देता हूँ मैं, लिख देता हूँ आपके सामने यहाँ पर कचट तप, इसको देख लीजिएगा, कचट तप, कचट तप, क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग और प वर्ग। इनमें देखिएगा पांच होते हैं ये, और पांच पांच इनमें अक्षर आते हैं। देख लीजिएगा पहला क्या है, जैसे कि क वर्ग है, क ख घ घ ए, ठीक है? तो कितने हो गए? पाँच हो गए ना ये? फिर च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग, प वर्ग। तो फिर हमारे क्या आ जाते हैं यहाँ पर? अंतस्थ अंतस्थ व्यंजन कौन से होते हैं? ये व होते हैं हमारे अंतस्थ व्यंजन। और ऊष्म व्यंजन कौन से होते हैं? ऊष्म व्यंजन होते हैं जिनको बोलने में ऊष्मा की आवश्यकता होती है। बोल कर देख लीजिएगा, श स तो इन्हें ऊष्मा की आवश्यकता होती है ना तो इन्हें ऊष्म व्यंजन कहते हैं। सारे स और है। और संयुक्त व्यंजन फ्रेंड्स, संयुक्त व्यंजन चार होते हैं, छ, त्रय, ग और श्रय, श्रृंगार वाला श्रय। तो यहाँ पर देख लीजिएगा, ये क्वेश्चन बहुत अच्छी तरीके से आता है कि छह छतरी जो होती है वो किन दो अक्षरों से मिलकर बनती होती है। तो क प्लस श, यानी कि आधा क प्लस श बनी होती है। और त्रय आधा तय प्लस र से मिलकर बनी होती है, ग जय आधा जय और अ से मिलकर बनी होती है। श्रय आधा स और र से मिलकर बनी होती है। ये कुल संख्या में कितने होते हैं? चार होते हैं फ्रेंड्स। और यहाँ पर दे, यहाँ पर देखने वाली बात यह है कि व्यंजन जो होते हैं पैंतीस होते हैं। कुल मिलाकर कितने होते हैं? पैंतीस। तैंतीस प्लस दो, तैंतीस तो ये हो गए सारे, और दो जो होते हैं, दो ये होते हैं द्विगुण व्यंजन। ये किन से मिलकर बने होते हैं? अंग और अह, यानी कि अंग की बिंदी जो आती है ना यहाँ पे, वो यहाँ पर आ जाती है फ्रेंड्स। और ये इन्हीं का ही रूप है, ड का और ढ का, ये दो का रूप है ये, ठीक है फ्रेंड। जो ढ है इनके पीछे नीचे बिंदी नहीं है, यहाँ पर जो बिंदी है बिंदी नहीं है इनके नीचे, ठीक है। तो आगे चल लेते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर स्वरों का वर्गीकरण करेंगे हम। दोस्तों वीडियो को लाइक करना ना भूलें, बिल्कुल भी लाइक ठोक दीजिएगा दबा के। स्वरों का वर्गीकरण कर लेते हैं मात्रा के आधार पर। तो स्वर हो जाएंगे हमारे ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर और प्लुत। तो ह्रस्व में क्या होता है, इन्हें बोलने के लिए कम समय की आवश्यकता होती है। बोल के देख लीजिएगा, ए ई उ, ठीक है, कम समय की आवश्यकता होगी। इससे आगे आते हैं हमारे दीर्घ। दीर्घ को बोलने में ह्रस्व से दो गुना समय लगता है। मान लीजिएगा ह्रस्व को बोलने में एक मिनट लगता है तो दीर्घ को बोलने में दो मिनट लगेंगे। यहाँ पर देख लीजिएगा कौन कौन से अक्षर हैं, आ, ई, औ, ए, ये है उ और औ, ओ स और, ठीक है, ये हैं आपके सामने। फिर आ गया हमारा प्लुत। प्लुत में क्या होता है, इन दोनों से ज़्यादा समय लगता है, यानी कि तिगुना समय। ये अक्सर होते हैं जैसे कि राम, ओम, यानी कि ये शब्द जो होते हैं खींच कर बोले जाते हैं। ये किसके अंतर्गत आते हैं? प्लुत के अंतर्गत ये शब्द आते हैं, अक्सर आते हैं फ्रेंड्स, स्वर आते हैं। और आगे चलते हैं दोस्तों, यहाँ पर देखते हैं हम जीभ के आधार पर, जीभ के प्रयोग पर देख लीजिएगा, थोड़ा समझाते हैं यहाँ पर। मान लीजिएगा आपकी, मानना दोस्तों सिर्फ मानना है, ये आपकी जीभ है, ठीक है। ये हो गया आगे हमारा अग्र, ये जो भाग है अग्र हो गया, और तीन भागों में बांटेंगे इसको। ये हो गया मध्य है और ये हो गया पार्श्व, यानी कि अगला भाग, बीच का भाग और पिछला भाग। तो यहाँ पर हमें देखने वाली बात यह है कि जो जो स्वर जीभ के अगले भाग से बोले जाते हैं, बोल के देखना है आपको सिर्फ ई ई, यानी कि ये अगले भाग से बोले जा रहे हैं, तो ये हो गए हमारे अग्र स्वर। अगर जो बीच के स्थान से, यानी कि जो जीभ का बिचला बीच वाला भाग है, मध्य भाग है, उससे बोले जाते हैं ए, ठीक है। और हम पास जो यानी कि पीछा भाग है, पिछला वाला जो भाग है वो आ, उ, बड़ा उ और ओ, औ, ये जो है पिछले भाग से बोले जाते हैं। इनमें से भी एक क्वेश्चन पूछ लेता है। अब व्यंजनों का हमें वर्गीकरण करना है, इसमें से एक नंबर आता है, देख लीजिएगा, और एक नंबर पीछे हमने आपको बता दिया है। ये वीडियो जो है आपके लिए दो या तीन नंबर की बिल्कुल होने वाली फ्रेंड्स, दो या तीन नंबर आपके लिए आने वाले हैं इस वीडियो से। तो उच्चारण के स्थान पर यानी कि स्पर्श व्यंजन के स्थान पर देख लेते हैं यहाँ पर क्या है। इसकी ट्रिक हमने बनाई है के टी एम डी ओ। क्या ट्रिक है friends? K T M D O, यानी कि कैसे क्या होगा, कंठ, टी से तालु, एम से मूर्धा, डी से दंत, ओ से ओष्ठ हो जाएगा। तो आपके सामने सारे रख दिए गए हैं। और जो फ्रेंड्स इनको देख लीजिएगा, अगर ये पूछे कि नासिक स्वर कौन से हैं, जो लास्ट वाले होते हैं ना, ये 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 होते हैं नासिक स्वर। कभी भी फ्रेंड्स अगर देख लीजिएगा, जैसे कि कंठ, हमसे एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन पूछेगा कि निम्न में से नासिक स्वर कौन कौन से हैं, तो इनमें से देगा उठा के एक, ठीक है। तो इनमें से आपको बता देना है कि नासिक स्वर इनमें से ये है। फिर आएगा हमारा घोष और अघोष, इसमें से भी क्वेश्चन पूछता है, घोष और अघोष को हमें बताना है क्या है ये अघोष अघोष। तो घोष का मतलब क्या होता है, यानी कि कंपन। इसमें क्या है, जिन ध्वनियों के उच्चारण में कंपन ना हो, वर्ग का एक और दो व्यंजन प्लस सारे स कुल मिलाकर कितने हो जाते हैं, तेरह हो जाते हैं। तो यहाँ पर एक बात याद कर लीजिएगा फ्रेंड्स, सिंपल तरीके से, ए का मतलब बिना, स का मतलब सहित।
इसमें क्या है? कंपन सहित। इसमें क्या है? कंपन रहित। मान लीजिएगा आपके पास प्लेटों की लाइन लगी पड़ी है, ठीक है, ऐसे ही ये प्लेट रखी हैं, ठीक है। अगर आप पहली प्लेट को उठाएंगे तो जो इनमें खड़पड़ा यानी कि आवाज़ नहीं आएगी, आराम से उठा सकते हैं। दूसरी प्लेट को उठाएंगे कम आवाज़ आएगी, तीसरी को उठाएंगे ज़्यादा आवाज़ आएगी, फिर उससे अगली, उससे अगली, सबसे निचली वाली प्लेट आपको उठानी है तो फ्रेंड्स सबसे ज़्यादा आवाज़ आएगी, ठीक है, खड़पड़ा होगा। तो उस तरीके से हम इसको याद कर सकते हैं, यानी कि वर्ग का पहला और दूसरा व्यंजन जो होगा अघोष होगा, यानी कि बिना आवाज़ का होगा। दो प्लेट उठा ली हमने, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कम आवाज़ आएगी। अगर हम तीसरी, चौथी और पांचवी इन्हें उठाएंगे ना, निकालेंगे बीच में से, तो ज़्यादा खड़पड़ा होगा ना, तो इस हिसाब से हमें इन्हें याद करना है। ये होगा हमारा सैघोष, ठीक है, सैगा मतलब सहित, तो तीनों जो हो जाएंगे, पहला दूसरा हो जाएगा हमारा अघोष और तीसरा चौथा पांचवा हो जाएगा हमारा सघोष, ठीक। तो आप अब पूछेंगे दोस्तों कि आप के ये जो सर बता रहे हैं पहला और दूसरा, इसका क्या मतलब है, यानी कि क, ख, ग, घ, ये लिख दिया हमने, ठीक। तो पहला हो गया ये, दूसरा हो गया ये, दूसरे नंबर पर सारे वर्ग का, यानी कि मैंने बताया था आपको कचट तप, तो सारे वर्ग होते हैं ना, सारे वर्ग का पहला और दूसरा, और सारे स और कुल मिलाकर कितने होते हैं, ये तेरह होते हैं। और सघोष में क्या है, सघोष में देख लीजिएगा हर वर्ग का तीन, तीसरा चौथा पांचवा, तीसरा चौथा पांचवा स्वर कितने हो गए, तेरह हो गए, और पाँच या पंद्रह ये हो गए, और प्लस हमारे ये और है छः ये हो गए हमारे। तो लगाइए जोड़िए इन्हें, छः तीन नौ, नौ पाँच कितने हो गए फ्रेंड, इनको जोड़ना हमें। हाँ फ्रेंड्स, हमें यहाँ पर हमें क्या जोड़ना है, यहाँ पर सिर्फ पूछ रहा है स्वर। हमने बताया था आपको स्वर कितने होते हैं, ग्यारह होते हैं, तो तीन पंजे पंद्रह तो हमारे ये हो गए, और स्वर हो गए हमारे ग्यारह, ये रे वे वे है ये हो गए हमारे पाँच हो गए, ठीक है। पाँच पाँच दस अरे ग्यारह, यहाँ से लगाइए एक दो एक तीन, यानी कि जो होते हैं सघोष जो होते हैं वो होते हैं हमारे इकतीस। इकतीस का उल्टा कितना होता है, तेरह, अघोष होते हैं तेरह। आसानी से याद रख सकते हैं आप। आगे चलते हैं अल्प प्राण और महाप्राण, इसको भी देख लेते हैं, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। अगर आपको इसकी जो पीडीएफ है चाहिए वो हमारे नंबर पर कांटेक्ट कीजिएगा, eight nine three seven zero eight five zero eight seven, यानी कि आपको स्पेशल ग्रुप में ऐड होना है ना CTET और टेट के, तो आप इस नंबर से जो हमने नंबर दिखा रखा है यहाँ पर स्क्रीन पर, उस नंबर पर आप व्हाट्सअप कर सकते हैं। आपको CTET और टेट में ऐड होने की जो प्रक्रिया है पूरी बता दी जाएगी।
आगे क्या है? अल्प प्राण और महाप्राण। अल्प प्राण यानी कि अल्प मतलब थोड़ा, महा महा मतलब बहुत सारा। तो जिन व्यंजनों के उच्चारण में मुख से कम हवा निकले, मुख से कम हवा निकल रही है, यहाँ पर सिंपल बात आ रही है, अल्प का मतलब होता है कम, तो कम हवा निकल रही है मुँह से। तो इसका जो ट्रिक है वो हमने बनाया है one three five, one three five plus स्वर और ये है। वन का मतलब वन थ्री फाइव, क ख ग घ, मान लीजिएगा ये है वन तो ये हो गया, थ्री और फाइव ये, ठीक, वन थ्री फाइव ये होते हैं हमारे अल्प प्राण। और महाप्राण पूछेगा तो जिन व्यंजनों के उच्चारण में मुख से अधिक हवा निकले, और ये क्या होते हैं दो और चार, हर वर्ग के दो और चार और प्लस सारे स और है, ठीक, आसानी से याद रख सकते हैं फ्रेंड, ज़्यादा कोई हार्ड वाली बात यहाँ पर नहीं है। तो फ्रेंड्स अगली वीडियो में क्या करेंगे हम देखिएगा, अगली वीडियो में आपसे ये क्वेश्चन पुटअप करेंगे कि आपको कितना इस वीडियो से प्राप्त हुआ कितना नहीं, तो आपको इसके आंसर देने हैं, आपका टेस्ट लिया जाएगा नेक्स्ट वीडियो में। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो के लिए बने रहें हमारे चैनल पर, वीडियो को लाइक करें। और फ्रेंड्स जीडी की तैयारी भी यहाँ पर कराई जा रही है, जो हमने आपको बताया था। ये वीडियो जो है CTET TET video SSC GD जो अभी वैकेंसी निकली है उन सभी के लिए इम्पोर्टेंट है। तो thank you दोस्तों।